नमस्कार, न्यूज़ क्लिक के इस वीडियो में आपका स्वागत है। uttar Pradesh में नगर निकाय चुनाव होने वाले हैं। उससे पहले ओबीसी वर्ग के आरक्षण के मुद्दे ने प्रदेश का राजनीतिक माहौल गर्म कर दिया है। सभी राजनीतिक दल एक सुर में कह रहे हैं कि बगैर ओबीसी आरक्षण के चुनाव संपन्न होने का सवाल ही नहीं है। uttar Pradesh निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण वाले मुद्दे ने राजनीतिक रूप ले लिया था। हाईकोर्ट ने पिछले साल 27 दिसंबर को राज्य सरकार द्वारा जारी की गई ओबीसी सूची को भी खारिज कर दिया था। अब सुप्रीम कोर्ट ने उसी मामले में योगी सरकार को बड़ी राहत दी है। हाईकोर्ट के फैसले पर रोक लगा दी गई है। वहीं कोर्ट ने इस मामले में दूसरे पक्षों को भी नोटिस जारी किया है और 3 हफ्तों के भीतर जवाब देने के लिए कहा है। निकाय चुनाव में uttar Pradesh सरकार ने अपने सर्वे के आधार पर ओबीसी को 27% आरक्षण देते हुए सीटों की सूची जारी की थी। सरकार के इस फैसले के खिलाफ इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच में याचिका दाखिल की गई थी। इस मामले पर हाईकोर्ट ने फैसला सुनाते हुए कहा कि निकाय चुनाव में ओबीसी के लिए आरक्षित सीटों को सामान्य माना जाए और सही समय पर चुनाव कराया जाए। अब uttar Pradesh सरकार ने कोर्ट के इस फैसले को चुनौती दी है। सपा प्रमुख akhilesh yadav कह रहे हैं कि भाजपा का व्यवहार पिछड़ों के प्रति सौतेला रहा है। अभी पिछड़ों का अधिकार छीना जा रहा है। भाजपा के लोग सिर्फ पिछड़ों का वोट लेना चाहते हैं, बल्कि उन्हें हिस्सेदारी नहीं देना चाहते। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा का कहना है कि जब भी सामाजिक न्याय और आरक्षण के समर्थन में पक्ष रखने की बात आती है, भाजपा का आरक्षण विरोधी चेहरा सामने आ जाता है। uttar Pradesh के नगरीय निकाय चुनाव में आरक्षण को लेकर भाजपा सरकार के गड़बड़ रवैये से ओबीसी वर्ग का महत्वपूर्ण संवैधानिक अधिकार खत्म होने की कगार पर है। यूपी सरकार ने कोर्ट को बताया कि उसने एक रैपिड सर्वे कराया और ये ट्रिपल टेस्ट फॉर्मूले की ही तरह था। यूपी सरकार ने इस फैसले की शुरुआत में प्रदेश की 17 महापालिकाओं के मेयरों, 200 नगर पालिका और 545 नगर पंचायत अध्यक्षों के आरक्षण का प्रोविजन लिस्ट जारी की। 5 दिसंबर को जारी लिस्ट के मुताबिक प्रदेश में 4 मेयर सीट अलीगढ़, मथुरा वृंदावन, मेरठ और प्रयागराज को ओबीसी उम्मीदवारों के लिए आरक्षित किया गया था। इनमें से अलीगढ़ और मथुरा वृंदावन ओबीसी महिला के लिए आरक्षित थी। नगरपालिका अध्यक्ष की 54 और नगर पंचायत अध्यक्ष की 147 सीटें ओबीसी के लिए आरक्षित की गई थीं। लेकिन कोर्ट ने प्रदेश सरकार की ओर से दिए इस रिजर्वेशन ड्राफ्ट को खारिज कर दिया। कोर्ट का कहना है कि जब तक सुप्रीम कोर्ट की तरफ से निर्धारित ट्रिपल टेस्ट न हो, तब तक आरक्षण नहीं माना जाएगा। यह फैसला न्यायमूर्ति देवेंद्र कुमार उपाध्याय और न्यायमूर्ति सौरभ लवानिया की खंडपीठ ने सुनाया।
अब सवाल यह है कि सरकार ने नियम का पालन किया या नहीं। इसका जवाब है नहीं। उत्तर प्रदेश सरकार ने निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण को लेकर जो ड्राफ्ट तैयार किया था उसमें ट्रिपल टेस्ट का फॉर्मूला लागू नहीं किया गया था। सरकार ने कोर्ट में कहा था कि उत्तर प्रदेश में 1993 में पिछड़ा वर्ग को लेकर आयोग गठित हो चुका है और उसके आधार पर आरक्षण लागू है, जो सुप्रीम कोर्ट की तय सीमा 50% से ज्यादा नहीं है। हालांकि याचिकाकर्ताओं ने तर्क दिया कि 1993 में जो पिछड़ा वर्ग आयोग बना था वो शैक्षणिक स्थिति को लेकर बना था। अब सरकार के पास विकल्प क्या है ये जान लेते हैं। सरकार नए सिरे से सर्वे कराकर नई आरक्षण सूची जारी कर सकती है, या बिना आरक्षण चुनाव करा दे, या फिर अपनी मांगों को लेकर सुप्रीम कोर्ट के अगले आदेश का इंतजार करे। हालांकि दूसरे विकल्प की संभावना कम है, क्योंकि करीब 52% वाले ओबीसी वर्ग को सरकार नाखुश नहीं कर सकती। ऐसे में सरकार समिति बनाकर जल्द से जल्द रैपिड सर्वे कराकर नई आरक्षण सूची जारी कर सकती है। अगर ऐसा होता है तो चुनाव होने में देरी होना तय है। नगर निकाय चुनाव में ओबीसी का आरक्षण तय करने से पहले एक आयोग का गठन किया जाता है, जो निकायों में पिछड़ेपन का आकलन करता है। इसके बाद सीटों के लिए आरक्षण को प्रस्तावित किया जाता है। दूसरे चरण में ओबीसी की संख्या पता की जाती है। तीसरे चरण में सरकार के स्तर पर इसे सत्यापित किया जाता है। ऐसी ही और जानकारियों के लिए न्यूज़ क्लिक को लगातार देखते रहिए, हमें सब्सक्राइब करिए, हमारी हिंदी और अंग्रेजी वेबसाइट को निरंतर पढ़ते रहिए। शुक्रिया।